गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, I hope you all are well, so student आज हम exercise 10.1 में question number 12 to 17 करेंगे, तो चलते हैं सबसे पहले question की तरफ, question number 12, two sides of a triangle are 12 and 14 cm, the perimeter of the triangle is 36, अब student जैसे की यह triangle है, और इसकी two sides आपको दिवी है 12 और 14, और आपको जो है यह, जो third side है यह बतानी है, ठीक है, और perimeter में क्या होता है student, sum of all sides, जितनी भी sides होती है, उन सब का हम क्या कर देते हैं, sum कर देते हैं, ठीक है, तो जैसे की student मैंने कहा कि आपके पास एक triangle दिवी है, और इसकी जो two sides है, 12 और 14, तो third side को student हम क्या कर लेंगे, x suppose कर लेंगे, let the length of third side, जो third side है, उसकी length को student हम 1 cm माल लेंगे, ठीक है, और जो second side है, वो कितनी है, 12 cm, और जो third side है, वो कितनी है, 14 cm, अब student जो perimeter होता है, perimeter में क्या होता है, कि हम sum of all sides करते हैं, तो हम ने जो side निकाल ली है, फस side, थार्ट side, थार्ड side, हम ने student क्या क्या किया, जो first side थी, उसको 12 वे ले लिए, और second side को हमने 14 ले लिया, और थार्ड side हमने निकाल लिया, जिसको हमने x माल लिया, पेरिमेटर क्या होता है sum of all side तो हमने जो 3 sides हैं इनको plus कर दिया और साथ में पेरिमेटर student हमें statement के अंदर क्या होगा है दिया होगा है 36 तो x plus 12 और 14 होगे 26 is equal to 36 तो 26 उधर जाकर minus हो जाएगा तो 36 में से 26 minus करेंगे तो 10 cm ये question number 12 हो गया और इसके अंदर हमने जो 3rd side थी वो निकाल लिए ठीक है इसको मैं एक बार फिर से repeat करता हूँ कि हमें 3 sides दिए है पहली 12 दूसरी 14 और जो 3rd side है उसको हमने x माल लेना है ठीक है जो ची हम निकालते हम उसको x माल लेते है x क्या कोई भी हमने एक symbol ले लिया ठीक है जैसे की 3rd side करेंगे तो फिर्स है 12 है 2nd 14 और पेरिमेटर में हमने क्या क्या 3 sides को प्लस कर दिया इस इकल तो 36 फिर हमने 12 और 14 को प्लस कर दिया 26 26 को दर माइनस कर दिया तो 10 cm अंसर आ गया question number 13 में student find the cost of fencing of a square park of side 250 meter ठीक है आपको side जो दीवे है यहाँ पर कितनी दीवे है 250 meter और हमें cost निकालनी है इसकी fencing मतलब 4 और जैसे कि हम तार लगाते है ठीक है पारक के 4 और तो fencing करनी है तार लगा सकते है या हीटों की दिवार खड़ी कर सकते है तो हमने उसकी एक fencing करनी है घेरा बंदी करनी है तो 20 रुपीज मीटर जो है वो cost है या खर्चा है तो हमें पता रहे है कि total कितनी cost वाएगी एक है side यह है student 250 और perimeter जो है इसका फार्मला क्या होता है square का 4 multiply side 4 को हम side से multiply कर देंगे तो यह आ गया student 100 1000 meter टीक है 250 है 0 है तो 250 को 4 से multiply किया तो 1000 meter और इसमें कहते है कि cost जो है cost of 1 meter fencing तो इसकी cost जो है वो 20 रुपीज है और cost of 1000 meter 1000 के लिए हम क्या करेंगे 20 को 1000 से multiply कर देंगे student तो यह कितनी आ जाएगे 20,000 रुपीज तो यह 20,000 रुपीज जो है student इसकी जो है cost आ जाएगी किस चीज की fencing की ठीक है side दीवी थी perimeter का formula इसका square का four into my side और side से multiply कर दिया ठीक है और cost 1 meter की दीवी थी और 1000 के लिए हमें इसको multiply करना है question number 13 complete हो गया question number 14 में find the cost of fencing same यह है लेकिन अब की बार क्या है रेक्टेंगलर पार्क रेक्टेंगलर कैसा अब तर स्टूडेंट इस तरह से लेंथ इसकी 175 है और इसकी जो breadth है वह 125 और फिर हमें इसमें भी cost बतानी है fancy कि तो same बिल्कुल पिछले question की तरह है तो सबसे पहले आप लिखेंगे length of rectangle 175 मीटर इसके बाद जो breadth है 125 मीटर फिर perimeter perimeter of a rectangle इसका formula student याद रखना है कि two bracket में length plus breadth ठीक है तो bracket में length कितनी है 175, breadth कितनी है 125 तो दोनों को आपने plus कर दिया 300 और यह आगया 600 मीटर 600 मीटर student इसकी क्या आगी perimeter फिर वह कहता है कि cost of one meter fencing ठीक है तो कि जो 12 रुपीस पर मीटर है cost of one meter fencing आगी 12 रुपीस ठीक है student और cost of कितना मीटर है इसमे 600 मीटर 600 मीटर के लिए 12 को हम 600 से multiply कर देंगे तो 12 रुपीस है 72, 0 की 0 रुपीस ठीक है तो 7200 रुपीस इसकी cost आगी ठीक है सबसे पहले क्या था कि length जीविचे में फिर उसके बाद student क्या दिया हुआ था breadth perimeter का formula याद रखना है किसका rectangle का two bracket में length plus breadth तो length plus breadth 175 को 125 में plus किया 300 तो उसे multiply किया 600 और फिर one meter की जो cost थी वो 12 रुपीस थी और 600 के लिए हमने 600 से multiply कर देंगे यह question number 14 complete हो गया question number 15 में देख सकते हैं sweetie runs around a square part of site 75 and bull bull runs around a rectangular part who covers less distance इसका जो distance है वो कम है यह आपको बताना है हम क्या करेंगे जो दोनों के perimeter को compare कर देंगे ठीक है पहले जो perimeter हम निकालते हैं किसका square part perimeter of a square part तो वो square का rectangular होता है 4 multiply side 4 multiply side 75 multiply किया तो 300 meter आ जाएगा yes today तो हमने पहले क्या किया sweetie ने कितना run किया वो निकाल लिया अब बुल बुल की बारी है बुल बुल जो है वो rectangular park में है perimeter of a rectangular park अब rectangular का भी बताया था मैंने two bracket में length plus breath length को मैं L से लिख सकता हूँ small L और breath को मैं small B से लिख सकता हूँ length है 60 breath है 40 दूनों को plus कर दिया 60 और breath है 45 दूनों को plus कर दिया तो यह आ गया 105 तो two bracket में 105 bracket का मतलब होता है multiply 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 करेंगे तो two hundred तो आप देख सकते है कि कि less का जो distance है देखो यह पूछा था who covers less distance एक तो 300 आगया दूसरा 210 और perimeter का जो cover कौन कर रहा था बुल-बुल हम कह सकते हैं बुल-बुल covers the less distance पुल-बुल है उसने कम distance जो है वो cover किया यह 210 है और स्वीटी का था वो 300 था बुल-बुल बुल-बुल less distance cover किया को कोश्चन नबर 16 में है what is a perimeter of each other flowing देखें student perimeter क्या होता है कि जितनी भी sides होती है उनका sum जैसे कि पहले के अंदर जो परिमेटर होगा ए में आप देखें सभी की सभी क्या है 25 वैसे तो स्केर नज़र आ रहा है यह तो आप सिधा भी इनको सब को प्लस कर सकते हैं सब को प्लस किया तो 100 मीटर ऐसे ही बी पार्ट में पैरिमेटर क्या होगा 30 प्लस 20 प्लस 30 प्लस 20 प्लस 30 प्लस 20 इन सब को प्लस किया ये भी कितना आ गया 100 मीटर मतलब sum of all sides जितनी भी sides है student figure की उन सभी को प्लस कर देना है आप सिदा formula भी लगा सकते हैं जैसे square है तो square का आप 4 multiply side कर सकते हैं देख तो side 25 है multiply किया 100 जैसी ये rectangle नजरा था इसका formula होता है 2 bracket में L प्लस B तो L की value है 30 B की value है 20 50 तो ये 100 तो आप इस method से भी कर सकते हैं या simply सभी side को क्या कर देंगे आप plus कर देंगे तो ये मैंने आपको formula से भी बता दिया और simply सभी को plus करके भी पता दिया आप जिस मर्जी method से कर सकते हैं question number 70 में कहता है कि अपनी wise nine square आप ये देख सकते हैं कि ये जो है nine square each of with a side of one ये जो छोड़ चोड़ स्केर है ना इनकी side swing क्या है one by two one by two टीक है तो nine square है तो इसकी जो side है देखे पहले जो figure है वो square है को कि तरी ये देखे तरी यहां भी तरी है यहां भी तरी है यहां भी तरी है one by two one by two one by two three upon two meter अब इसका student perimeter निकाल ला है तो पहली figure है तो perimeter क्या होता है square का four multiply side four को three upon two से multiply किया नीचे two fours are two and two threes are six meter तो यह perimeter आ गया student जो first figure है उसका और second में भी अगर आप देखें तो इस तरह से जो है वो arrangement है तो उसका भी आप perimeter में का सकते हैं सबी को plus करके देखें जैसे यहां पर half है तो यह कितने half होंगे अगर मैं यहां से शुरू करूं जो second figure है इसमें यह half half करकी कितने होगे 20 होगे अगर मैं perimeter of second figure जो second figure है उसका perimeter निकाता हूं तो कितने sides है उसकी 20 और हर एक side कितनी है half यह किना half से multiply कर देंगे कि देखो 20 है यह मैंने भी count किया है और half ही जो square की side है तो यह cut second figure का student इसना 10 meter आया है तो कि 20 इंटू half तो 10 meter आएगा second figure का फिर B part है उसमें पूछता है second figure का तो यह 10 meter हो जाए तो पिर कहते है कि कि यह जो D part है फिर यही आता है कि हाँ इसके अंदर अगर D part में कहते है कि इसका जो arrangement है लेकिए अगर यह जो side sides है अगर यह जैसे यह row में है अगर इसको हम row में करेंगे तो इस सबी का जो perimeter होगा जैसे यह कितने scale है total 9 है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो हाफ हाफ करेंगे आप यह देख सकें कि यह total कितने मना है अगर मतलब इनको मैं रो में करूगा तो इसकी जो है 20 sides होंगी यह 1 by 2 10 meter यह तो पाल दा स्केर्ज आ रेंज इंगो ता पैरिमिटर दी 10 meter यह आप statement में देख सकते हैं इसके question और फिरीन को समझते करेंगा वीडियो अच्छी लगी तो इसको share जीव करना है वी केर जयम आता दूंद झाल, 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 झाल.